नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में पारा शिक्षकों के लिए 30 जुलाई को होगी आकलन परीक्षा। Jharkhand में सहायक अध्यापक पारा शिक्षक की पहली आकलन परीक्षा 30 जुलाई को होगी। परीक्षा में शामिल होने के लिए प्रवेश पत्र आज 20 जुलाई से जारी होगा। परीक्षार्थी Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की website jac dot Jharkhand dot G O V dot in से प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकेंगे। परीक्षा को लेकर सभी जिला मुख्यालय में केंद्र बनाया गया है। राज्य में 115 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। बता दें तैंतालीस हजार पारा शिक्षक परीक्षा में शामिल होंगे। राज्य में लगभग सैंतालीस हजार ऐसे पारा शिक्षक हैं जो Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा पास नहीं हैं। इन शिक्षकों के लिए आकलन परीक्षा ली जाएगी। इनमें से तैंतालीस हजार शिक्षकों ने आवेदन जमा किया है। आकलन परीक्षा पास होने के बाद मानदेय में दस फीसदी की बढ़ोतरी की जाएगी। वहीं शिक्षकों के लिए आकलन परीक्षा में शामिल होना अनिवार्य भी है। शिक्षक को परीक्षा में शामिल होने का चार अवसर मिलेगा। शिक्षक अगर परीक्षा में शामिल नहीं होते हैं तो उनका एक अवसर समाप्त माना जाएगा। आकलन परीक्षा में सफल होने वाले शिक्षकों के लिए ही मानदेय में बढ़ोतरी होगी। Ranchi के दो स्कूली बसों में टक्कर में 25 बच्चे घायल। Ranchi रामगढ़ मार्ग एनएच तैंतीस पर इरबा मदरसा मोहल्ला के समीप बुधवार सुबह साढ़े सात बजे दो स्कूल बसों की टक्कर हो गई। दोनों ही बसें ओरमांझी स्थित माउंट कार्मेल स्कूल की थी और बच्चों को लेकर स्कूल जा रही थी। इसी दौरान पीछे चल रही बस ने आगे वाली बस को टक्कर मार दी। आगे वाली बस में 45 बच्चे सवार थे, इनमें से 25 बच्चे घायल हो गए। वहीं जिस बस ने टक्कर मारी है उनमें 50 बच्चे सवार थे। हादसे के तुरंत बाद स्थानीय लोगों और बस में सवार बच्चों के अभिभावकों की भीड़ जमा हो गई। सूचना पाकर स्कूल के डायरेक्टर फादर मैथ्यू भी घटनास्थल पर पहुंचे। उनकी निगरानी में सभी घायल बच्चों को तत्काल इरबा स्थित क्यूरेस्टा ग्लोबल अस्पताल ले जाया गया, जहां उनका इलाज किया गया है। लंपी वायरस को लेकर विभाग अलर्ट। देश के कई हिस्से में बारिश में लंपी वायरस का प्रकोप दिख रहा है। वहीं पशुओं में भी कई तरह की बीमारियां फैल रही है। इसको देखते हुए जिला पशुपालन विभाग ने पशुपालकों के लिए एडवाइजरी जारी कर दी है। इसके बाद से पशुपालन विभाग ने वैक्सीनेशन का काम को भी तेज कर दिया। वहीं पशुपालन विभाग के चिकित्सकों को कहा गया है कि वे लोग छुट्टी में नहीं जाएं, छुट्टियों को तत्काल रद्द की जाए। अगर आवश्यक हो तो छुट्टी ले। पशुपालन विभाग ने कहा है कि अगर गायों के शरीर पर फफोले होने के साथ तेज बुखार हो जाए और गाय के सुस्त रहने लगे तो इसकी जांच करा ली जाए। इसकी जानकारी तत्काल पशुपालन विभाग को दे दी जाए। वहीं दुधारू गायों के लिए बारिश के मौसम में बचाने के लिए भी एडवाइजरी जारी की गई है।
Ranchi में उग्रवादी संगठन टीएसपीसी का एक सदस्य गिरफ्तार। Ranchi के कई इलाकों में उग्रवादी संगठन टीएसपीसी के सदस्यों की गतिविधियां बढ़ गई है। Ranchi पुलिस भी उनके खिलाफ लगातार अभियान चला रही है। इसी क्रम में पुलिस ने रोहित गांझू नाम के उग्रवादी को गिरफ्तार किया है। बता दें, राजधानी Ranchi के बुढ़मू, खलारी, मांडर समेत अन्य इलाकों में उग्रवादी संगठन टीएसपीसी के सदस्यों की गतिविधि हाल के दिनों में बढ़ गई। कोयला, जमीन और माइंस कारोबारियों को निशाना बनाकर संगठन के उग्रवादी लगातार रंगदारी की मांग कर रहे हैं। इसकी जानकारी मिलने के बाद Ranchi पुलिस अलर्ट हो गई। पुलिस की टीम ने टीएसपीसी के खिलाफ अभियान छेड़ दिया है। इसी के तहत पुलिस की टीम ने बुढ़मू बाजार में छापेमारी कर टीएसपीसी के सदस्य को धर दबोचा है। गिरफ्तार उग्रवादी का नाम रोहित गांजू उर्फ लंबू है। Jharkhand में 25 जुलाई तक वर्षा में कमी। Jharkhand में मानसून में बारिश काफ़ी कम हो रही है। मौसम केंद्र Ranchi द्वारा जारी आंकड़े चिंता में डाल रहे हैं, क्योंकि अब तक प्रदेश में सामान्य से चौवालीस फीसदी कम वर्षा हुई है। इसके अलावा मौसम विभाग के अनुसार अगले पाँच दिनों तक बारिश में और कमी की संभावना व्यक्त की गई। बता दें, मौसम केंद्र Ranchi ने अपने ताज़ा मौसम अपडेट में चिंता बढ़ाने वाला पूर्वानुमान जारी किया है। मौसम केंद्र निदेशक ने पिछले 24 घंटे में राज्य में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होने की जानकारी देने के साथ साथ कहा है कि 25 जुलाई तक राज्य में वर्षपात में कमी की संभावना जताई है। यह पूर्वानुमान इस मायने में ज़्यादा चिंताजनक है। अभी राज्य के 24 में से तीन जिलों में ही सामान्य मानसून वर्षा हुई है। गांव में घुसकर नक्सलियों ने लाठी डंडे से ग्रामीण को पीटा, एक की मौत। नेतरहाट थाना क्षेत्र अंतर्गत ग्राम पुरानडी और दौना में बुधवार रात्रि आठ बजे से लाठी डंडे से लैस होकर पहुंचे माओवादियों ने जमकर बवाल काटा। पुलिस के मुखबिरी के आरोप में चार लोगों की जमकर लाठी डंडे से पिटाई कर दी, जिससे एक की मौत हो गई। घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस बल घटनास्थल पर पहुंचकर मामले की छानबीन कर रही है। मिली जानकारी के अनुसार दर्जनों की संख्या में पहुंचे माओवादी ने सबसे पहले पुरानी डीह गांव पहुंचकर पुरानी डीह गांव के निवासी बबलू अंसारी और पति ब्रिजिया के साथ मारपीट की है, जिसके बाद ग्राम दौरा पहुंचकर वहां के स्थानीय निवासी भूषण मुंडा और मनराज प्रजापति की लाठी डंडों से पिटाई करते हुए उन्हें घायल कर दिया। दोनों की स्थिति चिंताजनक बताई जा रही है, जहां से वे देव कुमार प्रजापति के घर पहुंचे और उसे घर से निकालकर गांव के स्कूल के पास ले जाने लगे, जिससे उसके स्वजनों ने विरोध किया और उनके पीछे जाने लगे। माओवादी ने इन सभी को वहां से भगा दिया। Ranchi में स्कूटी सवार युवक युवती पर पेड़ गिरा, दोनों की मौत। Jharkhand की राजधानी Ranchi में एक दर्दनाक हादसा में स्कूटी सवार युवक और युवती की मौत हो गई। बताया जाता है कि उन पर पेड़ आ गिरा, जिससे मौके पर ही दोनों की मौत हो गई। घटना Ranchi के एलपीएन सहदेव चौक की है, जहां स्कूटी सवार युवक और युवती पर पेड़ गिरा है। हादसे के समय दोनों सड़क पार कर रहे थे। पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है।
लोहरदगा से आईएसआईएस का एक आतंकी गिरफ्तार। Jharkhand के लोहरदगा जिले के सदर थाना क्षेत्र स्थित न्यू रोड से Islamic State Iraq and Syria के आतंकी को गिरफ्तार किया गया। नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी और दिल्ली पुलिस की टीम ने संयुक्त छापेमारी कर उसे गिरफ्तार किया है। उसके पास से पेन ड्राइव और कई आपत्तिजनक वीडियो सहित अन्य सामान भी बरामद किए गए। जानकारी के मुताबिक गिरफ्तार आतंकी शहबाज मूल रूप से बिहार का रहने वाला है। वह पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी के संपर्क में था। खुफिया एजेंसियां आईएसआईएस के अन्य समर्थकों को भी गिरफ्तार करने के प्रयास में जुटी है। इस बात का पता लगाने का प्रयास कर रहा है कि वह यहां रहकर किस प्रकार की आतंकी गतिविधियों को संचालित कर रहा था। साथ ही उसके संपर्क में आने वाले लोगों के बारे में भी गहन पड़ताल की जा रही है और साक्ष्य भी जुटाए जा रहे हैं। संभावना है कि इस संबंध में जल्द ही कुछ अन्य लोगों की गिरफ्तारी भी हो सकती है। जयराम महतो की दहाड़, सीएम की गद्दी से बाय बाय। Jharkhand खतियानी भाषा संघर्ष समिति युवा नेता जयराम की सभा में हजारों की भीड़ जुट रही है। डुमरी में भी ऐसा ही हुआ। एक तरफ मुख्यमंत्री सभा करते रहे तो चार किलोमीटर दूर पर जयराम ने लोगों को संबोधित किया। यहाँ जयराम की सभा में हजारों की भीड़ जुटी। सभा के माध्यम से जयराम ने Cm Hemant को गद्दी से हटाने की बात कह डाली है। बता दें, बुधवार को डुमरी का पारा गर्म रहा। एक ओर जहां मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सात सौ तिरानवे करोड़ की योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास के साथ साथ पंद्रह हजार लाभुकों के बीच परिसंपत्ति बांटी। यहां सरकार की कामयाबी का बखान किया और मंत्री बेबी देवी के लिए लोगों का साथ मांगा। वहीं दूसरी तरफ डुमरी प्रखंड के कसमा कुरहा मैदान में जयराम महतो ने सभा डाली। स्थानीय नियोजन, खनन और विस्थापन नीति की मांग को लेकर Jharkhand खतियानी भाषा संघर्ष समिति के आयोजित खतियानी महाजुटान कार्यक्रम में हजारों की भीड़ जुटी। यहाँ समिति के केंद्र अध्यक्ष जयराम महतो ने अपने स्टाइल में लोगों को संबोधित किया। इतना ही नहीं, Cm Hemant को राजा जी कहकर संबोधित करते हुए खूब हमला बोला। कहा कि राजा साहेब के आज हेलीकॉप्टरवा से टाटा टाटा करला, अब 2024 में सिंहासनवा से बाय बाय कर दिया। Jharkhand के सात जिलों में बनेगा आयुर्वेद हॉस्पिटल। Jharkhand वासियों के लिए अच्छी खबर है, राज्य में अब अस्पतालों में भर्ती कर आयुर्वेद पद्धति से उपचार की सुविधा मिलेगी। राज्य में फिलहाल आयुर्वेद पद्धति से उपचार के लिए केवल ओपीडी की सुविधा यानी मरीजों को देखकर चिकित्सीय परामर्श उपलब्ध करा दिया जाता है, लेकिन उपचार के लिए उन्हें भर्ती करने की सुविधा नहीं है। लेकिन अब यह सुविधा भी मिल पाएगी। केंद्र सरकार के सहयोग से राज्य के सात जिलों में आयुर्वेद अस्पताल खोले जाएंगे। इन जिलों में रांची और जमशेदपुर के साथ साथ पलामू, गुमला, dumka, देवघर और बोकारो शामिल है। रांची और जमशेदपुर में जहां अस्पताल की क्षमता 50-50 बेड की होगी।
Jharkhand सरकार के द्वारा कागजात जांच के बाद ही बनेगा नया आधार कार्ड। नया आधार कार्ड बनवाने जाने से पहले इसकी जांच राज्य सरकार पोर्टल के माध्यम से करेगी। अब कागजात की जांच के बाद ही नया आधार कार्ड बन सकेगा। राष्ट्रीय सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार के इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के निर्देश पर नए आधार पंजीकरण में किसी प्रकार की धोखाधड़ी रोकने के मकसद से यह व्यवस्था की गई। Jharkhand में यह व्यवस्था शुरू कर दी गई है। 18 साल से अधिक उम्र के व्यक्ति के लिए नए आधार में सत्यापन की यह प्रक्रिया अपनाई जा रही है। आईडीआई ने नए आधार कार्ड को लेकर कागजात के सत्यापन के लिए अधिकतम 45 दिनों का समय तय किया है। अनाज नहीं ले रहे लोगों का राशन कार्ड होगा रद्द। जन वितरण प्रणाली की दुकानों से अनाज नहीं लेने वालों के राशन कार्ड रद्द किए जाएंगे। अनाज नहीं लेने वालों को प्रखंडवार चिन्हित कर राशन कार्ड रद्द करने का निर्देश उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने दिया है। Ranchi जिले में डेढ़ लाख से अधिक कार्डधारी अनाज का नियमित उठाव नहीं कर रहे। बुधवार को खाद्य आपूर्ति की समीक्षा करते हुए उपायुक्त ने यह निर्देश दिए हैं। बता दें, Ranchi जिले में छः से बारह माह तक अनाज नहीं उठाने वाले करीब अस्सी हज़ार लोग हैं। वहीं छः माह से अनाज नहीं उठाने वाले पैंतालीस हज़ार और एक साल से अधिक समय से अनाज नहीं लेने वाले पच्चीस हज़ार हैं। उपायुक्त ने Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना अंतर्गत रिक्त स्थिति, बारह से छः महीने से खाद्यान्न का उठाव न करने वाले राशन कार्डधारियों की स्थिति, मोबाइल सीडिंग, डुप्लीकेट यूडीआईडी, निलंबित डीलर, एनएफएसए के सभी लाभुकों को यूआईडी से सीडिंग, पेट्रोल सब्सिडी, सोना स्वर्ण धोती साड़ी वितरण योजना मई जून एवं जुलाई हेतु एनएफएसए योजना के तहत खाद्यान्न की लिफ्टिंग एवं स्थिति की समीक्षा भी की है। धन्यवाद।